लोना चमारी की पूरी कहानी। यह कहानी है लोना चमारी की, एक निम्न जाति की महिला जिसने अत्याचार, अन्याय और समाज की क्रूरता का सामना किया। यह कहानी उस समय की है जब ग्रामीण भारत में जाति व्यवस्था और सामंती अत्याचार अपने चरम पर थे। यह कहानी एक साधारण महिला के तांत्रिक बनने की दास्तां है, जिसे समय ने बदलकर एक खतरनाक तांत्रिक में बदल दिया। लोना का जीवन और उसकी सुंदरता। लोना एक छोटी गरीब जाति की महिला थी जो मेहनत से अपनी गुजर बसर करती थी। उसका जीवन कठिनाइयों से भरा था, लेकिन वह अपनी सुंदरता और ईमानदारी के लिए पूरे गांव में जानी जाती थी। उसकी सुंदरता ने ही उसे मुसीबत में डाल दिया। गांव के ठाकुर, जो सत्ता और धन के बल पर सब कुछ अपने हिसाब से चलाते थे, उसकी सुंदरता पर मोहित हो गए थे। ठाकुरों के पास ताकत थी और वे अपने आगे किसी को नहीं देखते थे, खासकर उन गरीबों को जिनके पास न धन था और न कोई शक्ति। ठाकुरों का अत्याचार। एक दिन ठाकुर ने लोना को अपनी हवस का शिकार बनाने का फैसला किया। वह लोना पर नजरें गड़ाए बैठा था। एक रात जब लोना अकेली थी, ठाकुर ने उसे अपनी हवस का शिकार बना लिया। लोना ने बहुत कोशिश की, वह चीखती रही, गिड़गिड़ाती रही, पर कोई उसकी मदद के लिए नहीं आया। ठाकुर के परिवार और गांव के लोग उस घटना को चुपचाप देखते रहे, कोई भी उसके समर्थन में खड़ा नहीं हुआ। इस अत्याचार ने लोना की जिंदगी को पूरी तरह से बदल दिया। समाज का अपमान और बहिष्कार। ठाकुर के अत्याचार के बाद लोना को गांव वालों ने हीन नजर से देखना शुरू कर दिया। उसे अपमान और तिरस्कार का सामना करना पड़ा। ठाकुर के अत्याचार के बाद भी उसे न्याय नहीं मिला। पुलिस ने भी उसके मामले को अनदेखा कर दिया और गांव के पंचों ने भी उसे दोषी ठहरा दिया। ठाकुर के पास पैसा और ताकत थी, जिससे वह कानून और समाज को अपनी मर्जी से चला रहा था। लोना अब पूरी तरह अकेली हो चुकी थी, उसका कोई सहारा नहीं था। उसे समाज ने बहिष्कृत कर दिया था। उसकी इज्जत और आत्मसम्मान को बुरी तरह रौंदा गया था। तांत्रिक विद्या का सहारा। अपमान और अत्याचार से टूटी लोना को अपने जीवन में एक नई राह दिखी। उसने सोचा कि अब उसे न्याय किसी इंसानी कानून से नहीं मिल सकता, इसलिए उसने तंत्र मंत्र की दुनिया में कदम रखा। गांव के पास ही एक जंगल था जहां एक प्राचीन तांत्रिक रहता था। लोना ने उस तांत्रिक से तंत्र विद्या सीखी। वह पूरी तरह से तांत्रिक साधना में डूब गई। धीरे धीरे उसने शक्तिशाली तांत्रिक विद्या का ज्ञान प्राप्त किया और अपनी शक्तियों को बढ़ाया। लोना अब साधारण महिला नहीं रही, वह एक खतरनाक तांत्रिक बन चुकी थी, जिसके पास असीम शक्तियां थीं। उसकी तांत्रिक शक्तियां इतनी प्रबल थीं कि वह अपने दुश्मनों को नुकसान पहुंचाने लगी। अब वह ठाकुरों से बदला लेने के लिए तैयार थी।
लोना का प्रतिशोध। लोना ने तंत्र मंत्र के जरिए उन ठाकुरों से बदला लेना शुरू किया जिन्होंने उसका जीवन बर्बाद किया था। गांव में अचानक अजीब घटनाएं होने लगीं। ठाकुरों के घर में रहस्यमय तरीके से मौतें होने लगीं। कोई रात में चीखता चिल्लाता था, किसी की अचानक मौत हो जाती थी तो किसी की तबीयत बिगड़ने लगती थी। लोग समझ नहीं पा रहे थे कि यह सबक कैसे हो रहा है, लेकिन धीरे धीरे यह बात फैल गई कि लोना तांत्रिक बन गई है और वह अपने अपमान का बदला ले रही है। लोना का डर और गांव में उसकी दहशत। गांव में लोना की तांत्रिक शक्तियों का डर फैलने लगा। लोग उसे चुड़ैल कहने लगे। गांव वाले अब उससे डरने लगे। किसी की हिम्मत नहीं थी कि वह लोना के खिलाफ कुछ कह सके। उसने उन सभी लोगों को सजा दी जिन्होंने उसे अपमानित किया था। उसके बदले की आग इतनी प्रबल थी कि कोई भी ठाकुर परिवार का सदस्य उससे बच नहीं सका। लोना की अंत की कहानी। लोना ने अपने दुश्मनों से तो बदला ले लिया, लेकिन वह अपने अंदर की पीड़ा से कभी बाहर नहीं आ सकी। उसने अपनी तांत्रिक शक्तियों का इस्तेमाल करके उन लोगों को सजा दी जिन्होंने उसका जीवन नरक बना दिया था, लेकिन उसकी आत्मा को कभी शांति नहीं मिली। आखिरकार एक दिन लोना भी अपनी तांत्रिक शक्तियों का शिकार हो गई। वह अपने ही जादू में उलझकर मानसिक रूप से टूट गई और अंततः उसकी भी मौत हो गई। निष्कर्ष, लोना चमारी की यह कहानी समाज की उन क्रूर सच्चाइयों को उजागर करती है जहां एक महिला को अपमानित किया जाता है और उसे न्याय नहीं मिलता। यह कहानी बताती है कि अत्याचार सहते सहते एक साधारण महिला कैसे खतरनाक तांत्रिक बन गई। ये उस प्रतिशोध की कहानी है जो किसी के अंदर की पीड़ा को समाप्त करने का प्रयास करती है, लेकिन अंततः उसे खुद ही खत्म कर देती है। ये कहानी एक सबक भी देती है कि किसी भी इंसान को इतनी तकलीफ नहीं देनी चाहिए कि वह इंसान से राक्षस बन जाए।
मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।